अच्छा जी जावेद साहब, शिकायतें तो हमारे दिल में भी बहुत हैं। अगर हम एक छोटा सा ही सवाल करें तो शायद आपको अच्छा नहीं लगेगा कि क्या कुलभूषण यादव नॉर्वे से आया है या इजिप्ट से आया है? हमारी सरजमीन पे हमारे पे हमारे साजिश करता हुआ आपका सिपाही पकड़ा गया है। दूसरी तरफ जो आम लोग हैं उनको भी आपने 40-40 साल आपकी स्टैब्लिशमेंट ने कैद में रखा। सिपाही मकबूल हुसैन को हम भूले नहीं हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हमारे मुल्क के मासूम मछेरे भी पकड़े जाते हैं जो साल साल आपकी जेलों में बंद रहते हैं। दूसरी तरफ यूएन में जो पाकिस्तान ने डोसियर दिया है, बहुत पुरानी बात नहीं है, आप तो फिर मुंबई का जिक्र कर रहे हैं जिसके लिए अजमल कसाब को आपने फांसी दे दी, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें 2021 में होने वाले लाहौर के जो बॉम्ब ब्लास्ट थे उसमें इनडिस्प्यूटेबल हमारे पास एविडेंस मौजूद है कि भारत का इसमें मुलव्विस होना कोई शक व शुबे की बात नहीं है। अगर भारत कोऑपरेट करे तो फिर बहुत सारी बातें खुलकर सामने आएंगी। लेकिन जैसे आपने कहा कि इल्ज़ाम तराशी से परे हटकर अगर बात की जाए तो इसमें भी कोई कमाल नहीं किया भारत ने नुसरत फ़तेह अली ख़ान या मेहदी हसन के कॉन्सर्ट्स कराकर। ये कॉन्सर्ट्स आपके मुंतज़मीन ने कराए, लोगों ने पैसे दिए, मद्दा थे, इसका फ़ायदा आपके लोगों को भी हुआ, बल्कि आज तक हो रहा है। नुसरत फ़तेह अली साहब के और मेहदी हसन साहब के गानों को तो आज भी रीमिक्स कर करके आपका बॉलीवुड अपने नाम से चला रहा है और पैसे कमा रहा है। तो देखें, दिल दुखाने वाली बातें ना करें। हम मेज़बानी के हवाले से बड़ा दिल रखते हैं। आपको जैसे हमने बताया मुनीज़ा आंटी को तो अनफॉर्चुनेटली वापस आना पड़ा। ऐसा कोई वाक़या कभी किसी भारतीय अदाकार, अदीब या मुसन्निफ़ के साथ नहीं हुआ, बल्कि दूसरी तरफ पूरे बॉलीवुड ने यह फैसला किया कि पाकिस्तानी अदाकारों को, मुसन्निफ़ीन को, गाने वालों को बॉलीवुड में कोई जगह नहीं दी जाएगी। तो ऐसी इनसिक्योरिटी पाकिस्तान की नहीं है। ज़रा दिल कुशादा कीजिए। अगर टेम्परेचर को नीचे लाना है तो जिस पाए के आप शायर और मुसन्निफ़ हैं उतना दिल बड़ा भी कीजिए। छोटी छोटी बातें ना करें, बल्कि आप ही की फिल्म का डायलॉग है कि बड़े बड़े मुल्कों में छोटी छोटी बातें होती हैं। हम बड़ा मुल्क भी हैं और साथ में बड़ा दिल भी रखते हैं। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, will be right back.